गांव की गलियों से शहर की सड़कों तक। तो अमूमन अब जब शहर में हम जाते हैं तो हमको सारी सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन गांव में उस सुविधाएं में ग्रहण लग जाता है, वहाँ हमको कुछ भी नहीं मिल पाता है। तो हमारा जो मोटिव है, हमारा जो विजन है, वो है जो हम गांव को शहर से कनेक्ट करें और गांव में twenty four into seven technology based taxi service available कराएं।
अब ठीक चल रहा है ये? हैं?
गर्दा चल रहा है, बिहारी स्टाइल में चलता है। हम कभी किसी से क्वालिफिकेशन नहीं पूछते हैं।
आहा, क्या बात है।
आज तक हमारे पास जितने भी लोग आए हैं, हम किसी से क्वालिफिकेशन नहीं पूछते हैं, भले ही वो अपना बायोडाटा में वो चीज़ मेंशन कर दें। हम एक्सपीरियंस पूछते हैं, विजन पूछते हैं, क्योंकि जब तक आदमी को उसके जीने का उद्देश्य नहीं पता होगा ना, तब तो वो किसी फील्ड में अच्छा नहीं कर सकता है। तो आदमी को सबसे पहले उसके जीने का उद्देश्य पता होना चाहिए, उनका गोल पता होना चाहिए। अगर हम एक एम्प्लॉय ही बनने के लिए जा रहे हैं तो हमारे अंदर जो हुनर है उसका अगर हम बेस्ट लगाएंगे तो हम बेस्ट एम्प्लॉय बन सकते हैं। और आने वाले समय में जो हम लोग का उद्देश्य है, बाईस तेईस जाते जाते बिहार के एक एक गांव तक हम आर्या गो को पहुंचाएंगे। सहरसा से स्टार्ट हुआ, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, dargbhanga, मधुबनी, पूर्णिया और भागलपुर में हम लोग का लगभग काम ऑफिस का ख़त्म हो चुका है। अक्टूबर में हम लोग लॉन्च कर देंगे ऑफिशियली।
हम अपने कमाए हुए पैसे से अभी तक आईफोन नहीं ले पाए हैं और मेरे हाथ में एक आईफोन है, वो आईफोन जिसको पूरे भारत ने कवर किया है। बगल में बैठे दिलखुश हैं। दिलखुश के लिए हमने एक स्टोरी किया था, वो स्टोरी बहुत हिट रहा और उसके बाद दिलखुश ने यह लिखा था अपने Facebook पर कि कैसे एक बार वो नौकरी करने आईफोन के पास गए थे, आईफोन के दफ्तर गए थे और उन्हें नौकरी नहीं मिली थी। और उसके बाद जब उन्होंने ये आईफोन खरीदा और उस स्टोरी को पूरे भारत के मीडिया के हाउसेज ने कवर किया था। और आज जब दिलखुश हमारे कार्यालय आए तो हमने यही पूछा कि आपका आईफोन ठीक से चल रहा है कि नहीं। इन्होंने हमारे हाथ में थमा दिया। बार बार आप सोच रहे होंगे कि प्रशांत राय कितना आईफोन पर फोकस कर रहा है। इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि बिहार के उस एक ऐसे क्षेत्र से आने वाले लड़की की कहानी आप तक पहुंचनी बहुत जरूरी है, जो अभी दो मिनट पहले कह रहे थे कि मेरी माँ जब तीन सौ का साइकिल खरीदी थी तो तीन लोग से पैसा ली थी। हम यहाँ आपको भावनात्मक तौर पर कुछ भी परेशान नहीं करना चाहते हैं, लेकिन अगर ये कहानी आप नहीं जानेंगे तो शायद आप भी कोई सपना नहीं देख पाएंगे। बड़े ख्वाब को देखने के लिए जरूरी है कि आप कभी अखबार को बिछाकर वहां बैठे और उसके बाद जब पलंग पर बैठेंगे तो उसका मजा आता है। ये पहला परिचय था। अब दूसरा परिचय, बिहार की सबसे बड़ी कैब कंपनी। और कुछ देर पहले साहब ने किसी कंपनी का नाम लेकर कहा कि प्रशांत भाई वो दिन दूर नहीं जब भारत का सबसे बड़ा कंपनी हम बनाकर दिखाएंगे। और सबसे बड़ी बात यही है कि हम अपने क्वालिटी से कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते हैं। कंपनी का नाम है आर्या गो। अब तक तकरीबन 500 गाड़ी ये लोग अपने कंपनी से कनेक्ट कर चुके हैं और बिहार के लमसम 10 जिलों में ये लोग सेवा दे रहे हैं। छुप छुप के 15-20 में दे रहे होंगे, हमको बताए नहीं है, लेकिन ये हमको पता है कि आने वाले एक से डेढ़ साल में पूरा बिहार ये लोग कैप्चर कर लेंगे और बिहार के बाद अगला टारगेट पूरा भारत ही होगा। अब इतना भूमिका आप लोग सुन लिए, अब दिलखुश से बात करते हैं। ठीक चल रहा है ये? हैं?
गर्दा चल रहा है, बिहारी स्टाइल में चलता है।
इसको लिखते वक्त लिखेंगे और पूरा भारत कवर करेगा।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। जिस दिन ये आईफोन आया था हमको मतलब हाँ, ऑनलाइन ऑर्डर किए थे।
ऑनलाइन ऑर्डर किए थे तो डर नहीं लगा कि आईफोन में ईंटा उटा भर के भेज देगा
अरे ट्रस्ट है, चूँकि जब हम एक सर्विस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो हमें लगता है जिस तरह से हम बेस्ट डिलीवर्ड करने का काम करते हैं वैसे सामने वाला भी करता होगा, तो ट्रस्ट है सर्विस इंडस्ट्री पे। तो ऑर्डर किए, वो भी चेतन का प्रेशर था जो भाई ले लो, हम बोले भाई उसके साथ इमोशन जुड़ा हुआ है, लेंगे आराम से लेंगे, तो नहीं ले लो अब तुम उस लायक हो। तो हम आईफोन ऑर्डर किए, तो पहला बार ऐसा हुआ था, जबकि हमको याद है जब से हम ये काम आ, कर रहे हैं, कुछ दिन पहले मिश्रा जी भी सवाल किए थे आप रिलैक्स कब हुए हैं इस बीच में, तो पिछले छः साल से हम रिलैक्स नहीं हुए थे। उस दिन हमको लगा हम रिलैक्स होकर चैम्बर में बैठे हुए थे और हम प्रतीक्षा कर रहे थे डिलीवरी वाला कब आएगा और मेरा वो आईफोन देगा। तो काफ़ी मतलब अंदर से एक तरह से जब हम ये आईफोन का स्टोरी इसलिए वायरल हुआ था, जो 2010 की बात है, नौ में मेरा शादी हो गया था, मतलब समझिए जो एकदम शादी का जल्दबाजी था, शादी कर लिए लाइबिलिटी आ गया <clears throat> सर पे। बाबूजी तो बस चलाते थे, अब वो अपना बाल बच्चा का गुजारा कर ले वही बहुत काफ़ी था। मेरी पत्नी के लिए भी वो सिंदूर टिकली कहाँ से खरीद के लाते, वो तो हमको ही इंतजाम करना पड़ता। तो सहरसा में जॉब मेला लगा था, तो वहाँ यहाँ पटना से कुछ एजेंसी गई हुई थी जो हायर हायर करने के लिए।
हायरिंग करने।
तो एक प्राइवेट स्कूल था यहाँ पे, उसको चपरासी का ज़रूरत था, तो बहुत बड़ा प्राइवेट स्कूल था, नाम नहीं लेंगे। उसमें हम भी अपना आवेदन किया, क्योंकि मेरे पास मैट्रिक का सर्टिफिकेट था, वो भी थर्ड डिवीज़न का था, तो सर्टिफिकेट दिखाने में भी शर्म लगता था, तो फिर भी ज़रूरत था तो दिखाएं उसको, तो बोला ठीक है आप पटना आइए, आपको वहाँ इंटरव्यू होगा और जिस स्कूल में आपको रखा जाएगा उनके प्रिंसिपल लोग रहेंगे, उनके सामने में आपसे दो चार लाइन का इंटरव्यू होगा। हम गए तो जानते हैं मतलब सबसे बड़ा चीज़ क्या था ना, जो लोग यहाँ बिहार में लोग लिविंग स्टैंडर्ड देख के आदमी का क्वालिटी परखता है, अभी भी ये चीज़ है, ये प्रथा। तो वही चीज़ मेरे साथ भी हुआ। हम जो आए थे तो माँ एकदम झोला से निकाल के शर्ट दी थी और झोला से निकाल के पेंट दी थी, तो एकदम आयरन वगैरह क्या है नहीं उस पर लगा हुआ था, वैसे पहने और चल दिए। जब गए वहाँ पे तो एक मैडम थी, दो तीन साहब लोग भी थे। तो अपना सबके यहाँ क्या है, जो जाते हैं तो बड़े को पैर छू लेते हैं, प्रणाम करते हैं, मतलब सिखाया गया था बचपन से बड़ों को प्रणाम करना। हम गए पैर छू लिए, तो हमको लगा जब पैर छुए ना तो वो उन्हीं स, उसी समय उनका जो शरीर का ये था हाव भाव वो बदल चुका था। तो प्रणाम किए और बगल में कुर्सी था, बैठ गए। दो चार गो जो फॉर्मेलिटी है, क्या नाम है, कहाँ तक पढ़ाई किए हैं, बाबूजी क्या करते हैं, पूछ के उसके बाद एक सर थे, वो अपना ऐसे करके फ़ोन उठाए और बोले इस ये लोगों को पहचानते हैं। तो उस समय हम लोग बड़का बड़का सैमसंग का वो फ़ोन देखते थे, एंटीना लगा हुआ, ग्यारह सौ दस, नोकिया सोलह सौ, यही सब आया था, उससे ज़्यादा कुछ जानते नहीं थे।
तो हम नहीं जाने उसको, हम बोले नहीं सर नहीं जानते। तो बोला ये आईफोन है और इसे एप्पल कंपनी बनाती है। हो गया। उसके बाद बोले ठीक है आप जाइए, आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। आज तक तो वो इन्फॉर्म, इन्फॉर्म नहीं किया जो भाई तुम्हारी नौकरी लग गई या नहीं लगी। आए घर वापस आए, और एक पिता को तब तकलीफ होता है जब एक किसान का बेटा बोलता है बाप को, जब पिताजी हमको भी किसान बनना है, तो उस समय पिता को पीड़ा होता है, क्योंकि कोई किसान ये नहीं चाहता है जो हमारा बेटा किसान बने, क्योंकि किसान की स्थिति खराब है। कोई ड्राइवर ये नहीं चाहता है जो मेरा बेटा ड्राइवर बने। उसी तरह हम पापा को बोले अब कुछ नहीं, अब हम ड्राइवरी ही करेंगे, आप हमको गाड़ी सिखा दीजिए। थोड़ा सा तो वो ही, थोड़ा सा झलझलाहट आया उनके अंदर, जो इसी कारण से पढ़ाए थे लिखाए थे, तुमको, तुमको फौज में जाना था, कितना अच्छा हाइट है, तुम और पढ़ोगे तो बोलो हम ज़मीन बेच देते हैं, तुमको पढ़ाएंगे। हम बोले नहीं अब हमको काम करना है। और पापा हमको गाड़ी सिखा दिए, और वहीं से मेरा जर्नी फिर स्टार्ट हुआ और आज तक दौड़ रहे हैं।
और जब दिलखुश आप किसी का इंटरव्यू लेते हैं जॉब के लिए, छह सौ लोग को आज तक जॉब दे दिया आपने, तो आप क्या पूछते हैं?
हम कभी किसी से क्वालिफिकेशन नहीं पूछते हैं।
आहा, क्या बात है।
आज तक हमारे पास जितने भी लोग आए हैं हम किसी से क्वालिफिकेशन नहीं पूछते, भले ही वो अपना बायोडाटा में वो चीज़ मेंशन कर दें। हम एक्सपीरियंस पूछते हैं, विजन पूछते हैं, क्योंकि जब तक आदमी को उसके जीने का उद्देश्य नहीं पता होगा ना, तब तो वो किसी फील्ड में अच्छा नहीं कर सकता है। तो आदमी को सबसे पहले उसके जीने का उद्देश्य पता होना चाहिए, उनका गोल पता होना चाहिए। अगर हम एक एम्प्लॉय ही बनने के लिए जा रहे हैं तो हमारे अंदर जो हुनर है उसका अगर हम बेस्ट लगाएंगे तो हम बेस्ट एम्प्लॉय बन सकते हैं। देखिए बड़ी बड़ी कंपनी में, बहुत सारे प्राइवेट कंपनी में है जो एम्प्लॉय को अच्छा तवज्जो मिल रहा है, अच्छा पैकेज मिल रहा है, उनके बदौलत कंपनी है। कंपनी किसी एक बंदे के बदौलत चलता नहीं है, उसके लिए स्किल्ड एम्प्लॉय ज़रूरी है। हम एजुकेशन को मतलब ये डिग्री वाला स्किल्ड हम नहीं चाहते हैं। इसमें हम देखें ये, ये सब चीज़ भी देखें, उसमें हमको वो आउटपुट नहीं मिल पाया जो एक अनुभवी या बिना डिग्री वाला हमको निकाल के दिया।
कुछ नए दर्शक भी होंगे, तो आर्या गो क्या है, क्या करता है?
देखिए आर्या गो कैब है, जैसे मेट्रो सिटी में आ, कुछ कंपनियां काम कर रही है, तो हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा सा डिफरेंट है उन लोगों से, और हम इसको गांव से शहर की ओर कनेक्ट कर रहे हैं। हमारा जो टैगलाइन है गांव की गलियों से शहर की सड़कों तक। तो अमूमन अब जब शहर में हम जाते हैं तो हमको सारी सुविधाएं मिलती है, लेकिन गांव में उस सुविधाएं में ग्रहण लग जाता है, वहाँ हमको कुछ भी नहीं मिल पाता। तो हमारा जो मोटिव है, हमारा जो विजन है, वो है जो हम गांव को शहर से कनेक्ट करें और गांव में twenty four into seven technology based taxi service available कराएं।
अब तक कितनी गाड़ियां जुड़ चुकी हैं और कितने जिलों में काम कर रहे हैं?
देखिए ऑफिशियली तो हम लोग अभी छः जिला में ही काम कर रहे हैं, अनऑफिशियली अगर देखा जाए तो आधा बिहार काम कर रहा है, ठीक है।
हम्म।
तो ऑफिशियली इसलिए कहा जाता है, जो हम लोग ऑफिशियली जहाँ लॉन्च कर देते हैं वहाँ लोकल आउट स्टेशन सब राइड देते हैं, लेकिन जिस जिला में ऑफिशियली नहीं है वहाँ सिर्फ आउट स्टेशन राइड देते हैं और कुछ कस्टमर को ही सर्विस दे पाते हैं जहाँ हम पहुँच पाते हैं। और आने वाले समय में जो हम लोग का उद्देश्य है, बाईस तेईस जाते जाते बिहार के एक एक गांव तक हम आर्या गो को पहुंचाएंगे।
सुने हम कि आप नो पॉलिसी पे काम करते हैं, एक बार अगर डन हो गया, शेड्यूल हो गया, तो फिर कुछ भी हो जाए नहीं नहीं होता है, कैंसिल नहीं होता है।
देखिए, सबसे बड़ा चीज़ क्या होता है ना, एक ग्राहक को क्या चाहिए? ट्रस्ट चाहिए, भरोसा चाहिए, कन्वीनियंस चाहिए, आ, वो थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव भी चाहिए। तो हमारा जो मॉड्यूल है उसमें हम लोग शेड्यूल का ऑप्शन रखे हुए हैं। पहले गांव घर में क्या होता था, फलनवा टेम्पू वाला है, ऑटो वाला है, उसको इसलिए हम बोल देते थे कि भाई हमको सुबह में ट्रेन पकड़ना है, तुम चले जाओ, चले आना। उस पर इसलिए इतना ट्रस्ट था क्योंकि वो हमारे पास के होते थे, हमको पता है अगर नहीं भी उठेगा तो जाकर सुबह में उठा देंगे। हम यही ट्रस्ट आर्या गो पे बिल्ड करना चाहते हैं, जो अगर बुकिंग कंफर्मेशन हो गया तो हमको कॉल करने की जरूरत नहीं है, हमारे पास गाड़ी पहुंच ही जाएगी, या पहुंचना ही पहुंचना पहुंच रही है, हम रहें या ना रहें, गाड़ी पहुंच रही है, गाड़ी पहुंचते रहेगी।
रही है ना, आप पहुंचाएंगे। हम्म। कौन कौन सा जिला, छह जिला में जहाँ ऑफिशियली आ चुके हैं?
सहरसा से स्टार्ट हुआ था। और एक चीज़ और बता देते हैं, हमको लगता है सर्विस इंडस्ट्री का पहला कंपनी है आर्या गो, जो किसी गांव से इसका फाउंडेशन हुआ है। मतलब पहले उस गांव में इसको सक्सेस किए, उसके बाद हम शहर की ओर बढ़े हैं। तो सहरसा से स्टार्ट हुआ, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, dargbhanga, मधुबनी, पूर्णिया और भागलपुर में हम लोग का लगभग काम ऑफिस का ख़त्म हो चुका है। अक्टूबर में हम लोग लॉन्च कर देंगे ऑफिशियली।
आज तक कितने कस्टमर को सर्व कर चुके हैं लमसम को डेटा?
देखिए, हमारे पास लगभग सात से आठ लाख के बीच का कस्टमर हम लोग सर्व कर चुके हैं। एप्लीकेशन जी, जिसमें हम लोग का अभी क्या हो रहा है ना, 80 परसेंट कस्टमर हमारे ऑफलाइन होते हैं, जो टेलीफोन पे कॉल करके बुक करते हैं, तो और 20 परसेंट ही हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पे आते हैं।
आठ लाख। हम्म।
तो हमारा लगभग अस्सी हज़ार के आसपास मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड हो गया, वो भी एक साल में, मात्र एक साल अभी हुआ भी नहीं है। नवंबर में मोबाइल एप्लीकेशन को कंप्लीट लाइव किए हुए एक साल होगा, और एक साल में अस्सी हज़ार डाउनलोड करना और लगभग आठ लाख लोगों को सर्व कर देना, ये अपने में रिपीटेड कस्टमर हमारे पास बहुत है।
आपका विजन क्या है?
<clears throat> हमारा विजन है, जो हम जब पैदा हुए थे, ये हम किसी का चुरा नहीं रहे हैं, अपने हिसाब से बोल रहे हैं, कोई और महाशय बोले भी थे, हम भी ये चीज़ बोल रहे हैं। जब हम पैदा हुए थे तो एक गरीब के घर में पैदा हुए थे, और हम चाहते हैं हम मरे ना तो हम अपने जैसे हजारों आदमी को अमीर बना के मरे।
हम्म, अभी एक कंपनी है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, एन से कोई नाम है, अगर चेतन भाई जानते हो तो, उसने अपने पचास कर्मचारियों को करोड़पति बना दिया है। और अभी वो अमेरिका के वहाँ का जो स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज होता है, क्या बोलते हैं उसको जी, आईपीओ, जो इंडिया का आईपीओ, जो अमेरिका का जो आईपीओ होता है वहाँ लिस्टेड हुआ है। और उन पचास लोगों में से उनतीस लोग तीस साल के नीचे हैं। मतलब वो क्या करता है कि कोई उसके यहाँ काम करने आता है तो उसका मालिक वो उनको स्टेक देता है, सैलरी भी देता है, लेकिन कहता है कि आप स्टेक ले लीजिए और काम करिए। तो अभी वो जब लिस्टेड हुआ अमेरिका के वहां पे, तो उनतीस लोग को करोड़पति बना दिया, उनतीस साल के वो लोग हैं।
वही पॉलिसी हम लोगों को भी बिहार में अपनाना पड़ेगा, विन विन का पॉलिसी, आप भी जीतो और हम भी जीतेंगे। यहाँ जो शोषण होता है ना कर्मचारी का,
नासडेक कैसे करके कुछ नाम है वो, बोलते हैं
हम भी नाम से ध्यान से उतर रहा है। यहाँ जो हम लोग का एक कर्मचारी का शोषण होता है बिहार में, या हमारे इंडिया में ही मोटा मोटी समझिए शोषण है, मतलब 50% लोग अपने जॉब प्रोफाइल से संतुष्ट नहीं हैं। 50% लोग, हम लोग जो हम लोग के पास जो इंटरव्यू देने के लिए आते हैं तो हम लोग पूछते हैं भाई कंपनी क्यों छोड़े हैं जहाँ आप पहले से काम करते हैं, तो बहुत सारे लोग जो है सो बहुत सारी कमियाँ गिनाती है, मतलब वो दिखाता है जो हमारा शोषण हो रहा था। तो यहाँ वही सर्वाइव करेगा जो अपने कर्मचारी को मालिक बनाएगा। और हमारे, आप शायद हमारे ऑफिस गए भी थे, वहाँ आप एक माहौल देखे होंगे जो हमारे एक भी एम्प्लॉय को ये फीलिंग नहीं है जो हम एम्प्लॉय है, सारे लोगों को मालिक वाला फीलिंग है, विन विन वाला पॉलिसी खेलना है। और हमको लगता है जो 6000 में जिस कर्मचारी को हम नियुक्त किए थे आज से 8 महीना पहले, उसका सैलरी 12000 प्लस लिविंग फूडिंग दोनों है।
एकोमोडेशन दे दिए आठ महीना में।
हाँ, एकोमोडेशन मतलब आ, आठ महीना में मतलब सैलरी डबल हो गया। ये इसलिए हुआ क्योंकि वो आउटपुट निकाल के दिया और हमको लगा हम वो हम जीत रहे हैं, वो भी जीत रहा है। अब वो क्या कर रहा है और बेस्ट निकाल के दे रहा है। तो हमारा ये नहीं है जो हम अमीर होके मरे, हमारे साथ जुड़े हुए हजारों लोग अमीर होके मरे, यही मेरा विजन है।
और बिहार में आप जैसे मतलब व्यवसायी कितने बढ़ पाएंगे, क्या माहौल है? अब तो दिलखुश बोलने लायक हो गए, आईफोन हो गया, एक बड़ी कंपनी चला रहे हैं।
ठीक है, देखिए आने वाले समय बिहार का ही है, ये तय है। जिस हिसाब से बिहार स्टार्टअप की तरफ बढ़ चुका है, आप जैसे लोग आ गए बाहर से छोड़ के, हम लोग के लिए मतलब वो सीन हमको याद है जब हम दिल्ली गए थे और गोड़ पकड़ते थे एमबीए वाले लड़के सबका, जो चलिए बिहार, वहाँ पे आ, हमारे साथ मिलके और कई लोग हैं,
और बेंगलोर के चेतन का भी गोड़ पकड़े आप,
उसका भी पकड़े, देश का भी पकड़े। अब सब लोग को यहाँ मन लगता है काम करने में,
चेतन कैमरे के पीछे खड़े हैं, दिलखुश भाई के मित्र हैं। और जब हम पहली बार दफ्तर गए थे तो दिलखुश भाई ने कहा था, सुना देते हैं कहानी, अंदर की कहानी है कि चेतन नहीं आ रहे थे, चेतन बिहार के ही हैं, बेंगलोर में बहुत अच्छी सैलरी पे नौकरी कर रहे थे, कहीं पे अच्छे मतलब कंपनी, रेप्यूटेड कंपनी में थे, नाम नहीं लेंगे हम। और उसके बाद इन्होंने बहुत मतलब विनती की भाई चलाओ, और अभी हम लोग खा रहे थे तो चेतन ने कहा कि अब हमसे जाया नहीं जाएगा।
अब मज़ा आ रहा होगा। देखिए बिल्कुल, अब मज़ा आ रहा है।
दिलखुश इफेक्ट कहा जाए इसको।
बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आना चाह रहे हैं बिहार और आएंगे, क्योंकि वो दिन दूर नहीं है जब पूरे इंडिया को बिहारी एंटरप्रेन्योर लीड करेंगे। हमारे पास सब कुछ है, हुनर भी है, जोखिम उठाने का क्षमता भी है, करेज, कनेक्टिविटी, करेंसी, तीनों चीज़ में हम लोग माहिर हैं।
आहा,
हम लोग के पास मतलब इतना कलेजा मजबूत है, जो लोग आलोचना करता है ना, तो उस समय हम आपको भी अभी बोले थे, आलोचना से ही एनर्जी आता है। हम चाहते हैं जो हम लोग का लोग आलोचना करें, क्योंकि जब तक आलोचना नहीं करेगा तब तक एनर्जी नहीं आएगा, जब तक एनर्जी नहीं आएगा तब तक आप पागल नहीं होंगे, जब तक आप पागल नहीं होंगे तब तक आप सफल नहीं होंगे।
चलिए, दिलखुश की दो तीन कहानियां हैं, हम इसलिए खत्म कर दे रहे हैं क्योंकि एक तारीख को आप आ रहे हैं। एक अक्टूबर को हमारा कार्यक्रम है बदलता बिहार, let's get our pride back.
हाँ, एक को आ रहे हैं।
मेरी दो कहानियां मैं मतलब बचा के रखा हुआ हूं क्योंकि वहां पर जो लोग हैं उनको जानना चाहिए उस लड़के की कहानी जिसने शुरू किया, खत्म हुआ और उस लड़के ने उसको फिर शुरू किया। तो हम ये भी बोल के खत्म करना चाहते हैं। बाकी आप दफ्तर ऐसे ही आते रहिए और बिहार बढ़ता रहे।
बिहार बढ़ता रहेगा। जय बिहार, जय भारत।
चलिए, मेरा नाम भी प्रशांत राय है। आईफोन संभाल कर रखने की जरूरत है, कभी कभी <laughs> गिर जाता है तो हार्ट अटैक भी आ सकता है। बाकी आप जनता जंक्शन देख रहे थे और यहाँ पे फिर एक बार अनाउंस करते रहे, एक तारीख को अपन एक प्रोग्राम कर रहे हैं जिसका नाम है बदलता बिहार, let's get our pride back. Bihar के सारे स्टार्टअप्स को अपन बुला रहे हैं। ये कोई अवार्ड सेरेमनी नहीं है, हम वहाँ वन टू वन बात करेंगे, आपसे आपके आइडियाज के बारे में जानेंगे और उसको जनता जंक्शन पर प्रसारित करेंगे, यानी कि सबको देखने का मौका मिलेगा। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप वहां आए तो junction Janta at the rate Gmail dot com पर मेल कर दीजिए। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद।